हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ है इन सभी वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। प्लस आपका जो रिक्वेस्टेड एक, अ, टॉपिक था कि पोर्टफोलियो यहाँ पे लाल क्यों रहता है जब बाजार इतने ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, इस वीडियो को जरूर स्टडी कर लेना। लाइफ टाइम के लिए आपको जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। सो चलिए फिलहाल तो हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ऑलराइट दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर के बारे में। मैं आ-, आपको बहुत ही, अ, बार ये चीज़, अ, मल्टीपल टाइम्स आप मैंने आप लोगों की चीज़ें एक्सप्लेन करके बताई है कि अगर आप STOCK MARKET में, अ, किसी सेक्टर को चुनते हो, सेक्टर मतलब अल्टीमेटली क्या, अ, आप बोल सकते हो BUSINESS भी। सो अलग-अलग टाइप के आपको बिजनेसेस मिल जाएंगे। आप बोल सकते हैं ए बी सी डी ऐसे ई एक्स, अ, वाई, उसी के साथ साथ जेड, अलग-अलग टाइप के BUSINESS आपको मिल जाएंगे। एंड आपके पोर्टफोलियो में जो भी स्टॉक्स रहते हैं उन पर्टिकुलर BUSINESS से रिलेटेड अगर आपने डाइवर्सिफाइड करके रखा होगा तो दोस्तों आपको ये भी बात प-, पक्का पता होगी कि ऐसे स्टॉक्स रहेंगे कि आपके चार स्टॉक्स चलते होंगे, एक स्टॉक नहीं चलता होगा, तीन स्टॉक्स तो बिल्कुल भी नहीं चलते होंगे। ऐसी चीज़ें आप लोग ज़रूर ऑब्जर्व करते होंगे। पर दोस्तों मैंने इसके पहले भी आप लोगों को मल्टीपल टाइम्स बताया है, हर एक सेक्टर का एक टाइम होता है, साइक्लिक नेचर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। मतलब एक सर्कल, मैंने ये एग्जांपल आपको मल्टीपल टाइम बताया कि कोई सेक्टर बिल्कुल टॉप पे रहेगा तो कभी कोई सेक्टर बिल्कुल बॉटम पे रहेगा, कोई सेक्टर ऐसे ओके ओके टाइम परफॉर्मेंस करता रहेगा, कोई सेक्टर ऐसा रहेगा जो कि बिल्कुल टॉप लेवल से नीचे आता होगा, कोई सेक्टर नीचे से हम लोग को ऊपर जाते हुए देखने को मिल रहा होगा। एंड ये साइकिल लगातार चलती रहती है। ऐसा कोई सेक्टर अभी तक बना नहीं है जिसने हमेशा लाइफ टाइम हाई पे ही रहा है, बिल्कुल भी नहीं। अभी आईटी सेक्टर सबसे बेस्ट सेक्टर में से माना जाता है, क्या आज उसमें गिरावट नहीं है? बिल्कुल नॉर्मल गिरावट हम लोग को देखने को मिल रही है। भविष्य में भी ये चीज़ें चलती रहती है। ये इतना लंबा चौड़ा भाषण मैं आपको क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि जब तक आप कंपनी के BUSINESS को यहाँ पे नहीं समझते हो कि उसके साइकिल के हिसाब से चीज़ें कैसी चलती है उसको नहीं समझते हो, तब तक आप STOCK MARKET में अच्छे शेयर में निवेश करके भी टिक नहीं पाओगे। ऐसे बहुत सारे सेक्टर्स हैं जो कभी-कभी रुक जाते हैं, बट उसमें से जो अच्छी कंपनियां हैं उनको हम लोगों ने निकालना नहीं होता है, हम लोगों ने उनको टाइम देना होता है। सो ऐसे एक सेक्टर के बारे में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले जहाँ पे भारत सरकार अभी अच्छी तरीके से फोकस देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो वो कौन सा सेक्टर है दोस्तों, तो उस सेक्टर का नाम है INSURANCE. यस, INSURANCE से रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी स्टॉक रहेगा, आइदर अगर आपने अभी-अभी निवेश किया होगा तो आप शायद से इतने खुश नहीं होते होंगे, अ, दुखी होते होंगे, अ, अ, करेक्शन आप लोगों को उन स्टॉक्स में देखने को मिल रहा होगा। एंड अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, डेफिनेटली आपके, अ, पोर्टफोलियो में स्टॉक्स प्लस में तो चलते होंगे, बट इतने कोई सुपर डुपर रिटर्न्स देते नहीं होंगे। तो इसका अर्थ यह है क्या क्या INSURANCE सेक्टर खत्म हो गया, बर्बाद हो गया, तो ऐसा बिल्कुल भी बात नहीं है। सो, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, इसी चीज़ को अभी सरकार अच्छी तरीके से फोकस कर रहा है। And I R D A I, insurance regulatory and development authority of India, जो कि INSURANCE सेक्टर की सबसे अपेक्स बॉडी है, हेड बॉडी है, जैसे कि बैंक की आरबीआई होती है, वैसे ही INSURANCE की आईआरडीएआई देखने को मिल रही है। तो लगातार इनके सरकार के साथ हम लोग को मीटिंग्स देखने को मिल रहे हैं कि कैसे INSURANCE सेक्टर में अभी जान डाल दी जाए, कैसे INSURANCE सेक्टर्स को बूस्ट किया जाए। एंड जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया कि मल्टीपल चीज़ें INSURANCE सेक्टर को बूस्ट करने के लिए सरकार यहाँ पे कोशिश कर रही है। सरकार ने यहाँ पे आने वाले नेक्स्ट दो से पाँच साल का टारगेट रखा है। दो से पाँच मतलब दो साल का टारगेट है, वो शॉर्ट टर्म का टारगेट है। पाँच साल का टारगेट मतलब थोड़ा सा लॉन्ग टर्म का टारगेट रखा है। इसी प्रकार से कैसे INSURANCE सेक्टर को बड़ा बनाया जाए, क्योंकि अगर हम लोग जीडीपी की बात करें तो INSURANCE सेक्टर का जो भी कॉन्ट्रीब्यूशन चल रहा है जीडीपी में, अगर हम लोग एक्स मानते हैं तो उसको टू एक्स करने की बातें फिलहाल तो सरकार की यहाँ पे चल रही है। मतलब INSURANCE सेक्टर को डबल कैसे किया जाए, इससे रिलेटेड बातें यहाँ पे हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कस होते हुए देखने को मिल रही है। तो अलग अलग चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो आप सब लोगों को पता है वेरियस टाइप के INSURANCE देखने को मिल जाते हैं। लाइफ INSURANCE रहता है, हेल्थ INSURANCE रहता है, उसी के साथ साथ third party insurance, motor insurance, general insurance, right, ऐसे मल्टीपल चीज़ें देखने को मिल जाती है। तो इससे रिलेटेड सरकार अभी नई नई चीज़ें बदलाव करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। कैसे BUSINESS को बूस्ट दिया जाए इसके बारे में विचार यहाँ पे किया जा रहा है। प्लस INSURANCE कंपनीज का क्या प्रस्ताव गवर्नमेंट को यहाँ पे आ रहा है, ये भी वो मतलब इससे रिलेटेड भी विचार करें। अभी सबसे मेन इंपॉर्टेंट प्रस्ताव कौन सा चल रहा है? टैक्स। यस, एक जगह पे सरकार बोलती है कि INSURANCE से रिलेटेड चीज़ों से रिलेटेड अभी अवेयरनेस बढ़ना चाहिए, बट दूसरे जगह पे कुछ INSURANCE ऐसे हैं जिनके ऊपर सरकार का बहुत ही हेवी टैक्स देखने को मिल रहा है। टैक्स मतलब मैं जीएसटी की बात कर रहा हूँ। कुछ ऐसे पॉलिसियाँ देखने को मिल जाती है सेक्टर से रिलेटेड जिनके ऊपर अठारह परसेंट का जीएसटी लगता है। तो डेफिनेटली सरकार के पास बार बार इससे रिलेटेड रिक्वेस्ट की जाती है कि ये 18 परसेंट का जीएसटी आप हटा दो। ये नहीं कह रहे हम लोग कि जीरो कर दो करके, बट एटलीस्ट आप इनको 12 परसेंट के दायरे में लाओ या फिर अगर देखा गया तो 5 परसेंट के दायरे में लाओ। तो ये बार बार रिक्वेस्ट की जा रही है एंड इसी के चलते आने वाले समय में शायद से जब भी जीएसटी काउंसिल की बैठक रहेगी, आप देख सकते हो कि INSURANCE के ऊपर का जो जीएसटी है, जो 18 परसेंट के ब्रैकेट में आते हैं, वो माइट भी आपको 12 परसेंट या फिर 5 परसेंट तक भी आते हुए देखने को मिल सकता है, जिसके चलते जो INSURANCE पॉलिसी का ओवरऑल जो वेटेज है वो हम लोग को यहाँ पे डिमांड के हिसाब से बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। प्लस उसी के साथ साथ INSURANCE सेक्टर में अलग अलग रिफॉर्म्स की बातें कर रहे हैं, जैसे कि अगर हम लोग बात करें हाल ही में ही यहाँ पे डीमटेरियलाइजेशन, आप सभी लोगों को पता है सब कुछ डिजिटल हो रहा है यहाँ पे। पहले शेयर्स कैसे फिजिकल फॉर्म में हुआ करते थे, बाद में वो डिजिटल फॉर्म में यहाँ पे आ गए, तो कितनी सारी चीज़ें स्पीडीली हम लोग को बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। तो वैसे INSURANCE सेक्टर्स की भी बात करें, INSURANCE पॉलिसीज़ की बात करें, तो उसको भी डिजिटल फॉर्म में ट्रांसफर करने की बातें यहाँ पे चल रही है। प्लस उसी के साथ साथ अगर हम लोग थर्ड पार्टी INSURANCE की बात करें, मोटर INSURANCE की बात करें यहाँ पे, तो वहाँ पे भी हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा उसको कैसे कन्वीनियंट बनाया जाए इसके ऊपर भी सरकार वर्क करते हुए देखने को मिल रहे हैं I R D A I के साथ। प्लस बीच में मैंने आप लोगों को बताया था कि कैसे अगर आप लोग यहाँ पे मोटर INSURANCE यहाँ पे लेते हो तो जितना आप गाड़ी चलाओगे उतना ही INSURANCE आपको देना पड़ेगा। प्लस उसी के साथ साथ आप गाड़ी कैसे चलाते हो उसके हिसाब से आपको INSURANCE देना पड़ेगा। तो इससे रिलेटेड भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हम लोग को INSURANCE को प्रमोट करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। तो कुल मिला के अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो ऐसा सेक्टर जो कि कई टाइम से यहाँ पे हम लोग को अभी कई टाइम से मतलब पिछले एक डेढ़ दो साल से अगर हम लोग बात करें जो सोया हुआ देखने को मिल रहा था वो आने वाले समय में आप लोगों को धमाका करते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। तो ज़रूर INSURANCE कंपनियां अगर आप लोगों के पोर्टफोलियो में है तो ऐसी बात नहीं कि वो चल नहीं रही तो चलो उनको निकाल दो करके, ऐसा अगर हम लोग करेंगे तो हर एक स्टॉक को आप हायर लेवल पे ही खरीदोगे। अभी रेलवे स्टॉक्स आज भाग रहे हैं ना, तो हर किसी को पसंद आ जाएंगे, वो पोर्टफोलियो में ऐड करेंगे, एक दो हफ्ते के बाद वो नीचे आ जाएंगे, हो गया, लोग ट्रैप हो गए, अटक गए, ऐसे उनको फील होगा। तो ऐसा नहीं करना है। सेक्टर अगर फ्लैट चल रहा है इसका अर्थ ये नहीं कि वो खराब हो गया करके, आपको समझना है कि एग्जैक्टली सेक्टर में क्या चल रहा है। एंड फिलहाल अभी सरकार इसके ऊपर फोकस दे रहा है, तो डेफिनेटली आने वाले समय में यहाँ पे INSURANCE सेक्टर में आप लोगों को आग लगते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो INSURANCE की बात करें तो कौन कौन सी कंपनीज है वो आप लोगों ने रडार के ऊपर रखनी चाहिए। तो no doubt H D F C life जैसी कंपनी अगर देखा गया तो ये कंपनी मैंने खुद आप लोगों को बोला था कि ये हज़ार तक के जाने की पूरी क्षमता रखती है, बट बीच में कोविड आ गया एंड उसके बाद हम लोग को जितने भी INSURANCE वाली कंपनियां हैं उनमें हम लोग को एक स्लो डाउन देखने को मिला। अगर हम लोग एक साल की भी बात करें कुछ इतना खास परफॉर्मेंस नहीं, सोलह से सत्रह परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। पाँच साल का डेटा की अगर हम लोग बात करें दो हज़ार सत्रह से लेकर अभी तक तो तिरेपन परसेंट के रिटर्न्स यहाँ पे बने हैं। सो इंडेक्स का ये स्टॉक है एंड जैसे अगर देखा गया तो क्या, क्या ये इस कंपनी में कोई इंटरनल इशू है, तो कोई इंटरनल इशू नहीं है। एक्सटर्नली जो भी फैक्टर यहाँ पे काम कर रहे हैं इसके चलते जितने भी लाइफ INSURANCE वाली BUSINESS करने वाली कंपनीज है उनमें हम लोग को सेम ही पैटर्न देखने को मिल रहा है। चाहे फिर हम लोग H D F C life की बात करें या फिर S B I life insurance की बात करें तो S B I life insurance भी अगर देखा गया दोस्तों तो ये भी कंपनी यहाँ पे आ, आ, मतलब अगर आप चेक करोगे इनका भी रिटर्न्स तो इतना कुछ खास नहीं, ठीक है, एक साल के हिसाब से सेवन परसेंट के आसपास देखने को मिल रहा है। एंड ओवरऑल रिटर्न्स की अगर हम लोग बात करें पाँच साल के हिसाब से तो इसने तो थोड़ा बहुत परफॉर्मेंस दिखा है एटी नाइन परसेंट के आसपास, बट स्टिल अगर हम लोग पेस देखेंगे इस कंपनी का एक ही दायरे में देखने को मिल रहा है एंड वॉलेटिलिटी बहुत ही ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो जैसे ही सारी चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएगी तो INSURANCE से रिलेटेड अवेयरनेस बढ़ेगा तो इन कंपनीज में भी अच्छा खासा BUSINESS देखने को मिल सकता है। इन कंपनीज के रिसेंटली क्वार्टर टू के नंबर्स भी हम लोग को अच्छे खासे देखने को यहाँ पे मिले थे। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे एल आई सी, ये कोई मैं रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ कि स्टॉक्स को खरीदो या फिर बेचो करके, मैं न्यूज़ को कवर करके आपको बता रहा हूँ कि कौन से स्टॉक्स के ऊपर आप लोगों ने स्टडी करना चाहिए। एल आई सी की बात करें तो डेफिनेटली इसको भी आप अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हैं। हालांकि इसका जो पैटर्न है वो थोड़ा सा डिफरेंट ही है, जस्ट अभी अभी बाजार में आए हैं, seventy five to twenty five वाला रेशियो कंप्लीट करना है, वो करने के लिए सरकार को बहुत मुश्किल होने वाली है। तब तक यहाँ पे देखा गया तो एल आई सी में बहुत बड़ा बूम आने के जो चांसेस है वो रेयर देखने को मिल रहे हैं। बट जो चीज़ें यहाँ पे INSURANCE सेक्टर में रिफॉर्म्स हम लोग को आते हुए देखने को मिलने वाले, चेंजेस होते हुए देखने को मिलने वाले, इन कंपनीज को अच्छा खासा फायदा दिला सकता है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ INSURANCE की भी बात करें, ये भी एक अच्छी कंपनी है, बट एक साल की बात करें सिमिलर वे INSURANCE सेक्टर में एक डाउनफॉल देखने को मिला था, इसमें भी बाईस परसेंट की गिरावट है, बट इसका भी ओवरऑल परफॉर्मेंस देखोगे तो फिफ्टी परसेंट के आसपास के रिटर्न्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, जो कि कोई ग्रेट रिटर्न्स नहीं होते, बट ओवरऑल पैटर्न हम लोग को बाकी INSURANCE इनके कॉम्पिटिटर्स का वैसे ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। Then दोस्तों एक ज़बरदस्त कंपनी जो कि पर्सनली मुझे अच्छी लगती है एंड वो है आईसीआईसीआई लोम्बार्ड। अभी इस कंपनी में अलग क्या है तो जनरल INSURANCE की बात करें, थर्ड पार्टी INSURANCE की बात करें तो इसमें ये कंपनी का अच्छा खासा लेवल देखने को यहाँ पे मिल जाता है। उसी के साथ साथ मोटर INSURANCE की बात करें तो जैसे मैंने आपको कहा थर्टी परसेंट मार्केट शेयर इन्हीं के पास देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड जो भी चेंजेस यहाँ पे हो रही है उसके चलते ये INSURANCE कंपनियां बहुत अच्छा खासा यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं, अपने मार्जिन को इंप्रूव कर सकती है। तो आईसीआईसीआई जनरल INSURANCE इसको आप रडार के ऊपर रख सकते हो। इसका एक साल का क्या है परफॉर्मेंस, बिल्कुल वही सेम गिरावट INSURANCE सेक्टर में बाईस परसेंट की गिरावट है। ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें सेवेंटी टू परसेंट है, जो कि जस्ट अभी अभी शुरुआत हुई है। अगर आप यहाँ पे चेक भी करोगे तो कंपनी दो हज़ार सत्रह से ही हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। तो ऑब्वियसली एंटायर सेक्टर में हम लोग को एक कमबैक देखने को यहाँ पे मिल सकता है, जिसके चलते ये स्टॉक्स आप लोगों के रडार के ऊपर रहने चाहिए। एंड आखिरी कंपनी की बात करें नो डाउट बजाज फिनसर्व, ये भी तो अल्टीमेटली INSURANCE सेक्टर से आती है। नो डाउट इसका जो फिफ्टी टू परसेंट की बड़ी होल्डिंग है वो बजाज फाइनेंस में देखने को मिल जाती है, तो उसका भी बाय डिफॉल्ट फायदा इस कंपनी को भी यहाँ पे मिल जाता है। तो इसका जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का देखने को मिल रहा है। डायरेक्टली बजाज फिनसर्व को बाकी कंपनी से कंपेयर मत करना। यहाँ पे चार्ट पैटर्न लगता है अभी भी एडजस्ट नहीं हुआ है। येस, आप देख सकते हो अभी तक हम लोग को सेम ही चार्ट पैटर्न देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ओवरऑल कंक्लूजन की अगर मैं बात करूँ, न्यूज़ जो थी मेन वो मैंने आप लोगों के सामने रख दी कि INSURANCE सेक्टर में वो बदलाव हम लोग को अभी आते हुए देखने को मिल रहा है। आईआरडीएआई यहाँ पे सरकार के साथ बातचीत करते हुए देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली आने वाले समय में INSURANCE सेक्टर में भी आप लोगों को अच्छा कमबैक देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। सो अगेन कहना चाहूँगा, सरकार इससे रिलेटेड बातचीत कर रही है। यहाँ पे कौन-कौन से और खबरें यहाँ पे सामने आती है वो भी मैं आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करूंगा। बट सेक्टर में दबाव देखने को मिला है तो पॉजिटिव खबरें के ही चांसेस यहाँ पे ज़्यादा बन रहे हैं। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।